हाय दोस्तों, आज हम डिस्कशन करेंगे बेकर सिस्ट या पॉप्लिटियल सिस्ट के बारे में। ये एक तरीके की स्वेलिंग होती है जो कोई नुकसान नहीं करती है, घुटने के पीछे की तरफ ये देखी जाती है। इसको हम पॉप्लिटियल सिस्ट भी कहते हैं और बेकर सिस्ट भी कहते हैं। और देखते हैं कि जो ऊपर वाली बोन होती है हमारी थाई वाली, जिसे हम फीमर बोलते हैं, उसके दो हिस्से होते हैं। एक अंदर वाला जो शरीर के अंदर की तरफ होता है उसे हम मीडियल बोलते हैं, और एक शरीर के बाहर की तरफ जिसे हम लैटरल पार्ट बोलते हैं। तो अंदर वाले पार्ट के फिमोरल कोंडाइल के पीछे की तरफ ये सिस्ट होती है, यानी कि घुटने के अंदर की तरफ ये सूजन होती है। और इसका जो कनेक्शन होता है, इसका जुड़ाव जो होता है वो अंदर घुटने के जॉइंट से होता है। सरफेस पे दिखती है पर जॉइंट से इसका कनेक्शन होता है। तो इसके अंदर जो पानी भर जाता है उसका कारण यही होता है कि कहीं ना कहीं जोड़ से जो इसका कनेक्शन है, जो भी बीमारी पैथोलॉजी, चाहे वो आर्थराइटिस हो या मेनिस्कस के अंदर चोट हो, ये दोनों चीज़ें जोड़ के अंदर की हैं। वहाँ जो भी बीमारी होती है उसके वजह से फ्लूइड जो है वो घुटने के बाहर की तरफ आ जाता है। तो ज़्यादातर पेशेंट हमारे पास आते हैं, वो हाथ करके दिखाते हैं कि घुटने के पीछे की तरफ सूजन हो रखी है। तो इसमें ऐसा इसलिए भी होता है, इसमें एक वॉल्व मैकेनिज्म होता है, तो जिसकी वजह से घुटने की अंदर की बीमारी की वजह से फ्लूइड जो है जोड़ का वो बाहर की तरफ निकल आता है। क्योंकि वॉल्व लगा हुआ है तो उस वॉल्व के थ्रू सारी स्वेलिंग बाहर की तरफ आ जाती है और मूवमेंट सिर्फ एक ही तरफ हो सकता है, बाहर की तरफ। सिस्ट की लोकेशन देखेंगे तो दो मसल्स के बीच में ये सिस्ट होती है ज़्यादातर, सेमी मेम्ब्रेनोसस मसल और मीडियल गैस्ट्रोनीमियस मसल के बीच में। तो पेशेंट हमारे पास जब आते हैं कि घुटने में दर्द हो रहा है तो वो आपको दिखाएंगे कि स्वेलिंग हो रखी है घुटने के पीछे की तरफ, आगे की तरफ नहीं, और पूरा घुटना सूजा हुआ फूला हुआ दिखेगा। दबा के देखेंगे तो दर्द करेगा। तो ख़ास तौर से घुटने को सीधा करके देखने पे हम इसे आसानी से देख पाते हैं। डायग्नोसिस के लिए अल्ट्रासाउंड भी कर सकते हैं शुरुआती स्टेज में, अगर बहुत बड़ी स्वेलिंग है तो, पर एम आर आई इसमें ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अगर सिस्ट हमारे नॉर्मल प्लेन से थोड़ा इधर उधर हटकर है तो एम आर आई से जज करना और ज़्यादा इजी होता है। अगर हम कारण की बात करें तो या तो जोड़ों के अंदर गठिया हो गई है तो ज़्यादा फ्लूइड बन के वो सिस्ट में आ जा रहा है, या मेनिस्कस जो कि गद्दी होती है दोनों जोड़ों दोनों हड्डियों के बीच की, उसमें कोई टीयर आ जाता है, उससे जो फ्लूइड निकलता है वो इसके अंदर सिस्ट के अंदर आ जाता है। तो अगर पेशेंट आता है एक बड़ी सी सिस्ट लेके आपके पास, तो ट्रीटमेंट होता है कि आइस से उसकी सिकाई की जाए, एक अच्छे से कंप्रेशन करके उसके ऊपर बांधा जाए, ओरल कॉर्टिकोस्टेरॉइड दी जा सकती है अगर कोई साइड इफ़ेक्ट या उसका कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन तो नहीं है कि इसको नहीं दे सकते हैं। मसल की एक्सरसाइजेस सिखाई जाती हैं। अगर बहुत ज़्यादा बड़ी हो रही है, बहुत पेनफुल है, तो इमीडिएटली अल्ट्रासाउंड के गाइडेंस में या बिना अल्ट्रासाउंड के गाइडेंस में इसको सिस्ट को एस्पिरेट किया जा सकता है, सारा फ्लूइड निकाला जा सकता है। और अगर ये बार बार हो रही है तो सिस्ट को एक्साइज भी किया जा सकता है, पर जब तक उसमें उसकी इंट्रा आर्टिकुलर पैथोलॉजी को ख़त्म नहीं किया जाएगा वहाँ तक इसका एक्साइज नहीं किया जाएगा, ये बार बार होती रहती है। कई केसेस में ये सिस्ट बर्स्ट कर जाती हैं, जिसकी वजह से काफ मसल में पेन होता है, सूजन होती है। तो इसीलिए काफ मसल में पेन हो रहा है तो हमें डीप वेन थ्रोम्बोसिस और जो सुपरफिशियल थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस को रूल आउट करना होता है, कहीं उसकी वजह से पेन तो नहीं हो रहा है। छोटे बच्चों में भी ऐसी सिस्ट मिलती हैं, उसमें एक मांस दिखता है घुटने के पीछे ऐसे ही, और ख़ास तौर से लड़कों में, बट उसकी पहचान होती है कि अगर हम उस पर ट्रांस इल्यूमिनेशन टेस्ट करके देखेंगे तो वो ट्रांस इल्यूमिनेट करेगी। सिम्टम नॉर्मली बच्चों में नहीं होता है और ये कोई गांठ नहीं है, उसमें बस सिर्फ आपको नज़र रखनी पड़ती है, कोई ऑपरेशन की किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है और ना ही कोई इंट्रा आर्टिकुलर पैथोलॉजी इसका कारण होता है। तो I think ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। Please like and subscribe ortho D R Delhi.